हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। धरती माता के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहना के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता सरस्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता और पिताजी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए, आधी नहीं। आधी सुनने में शिव गुरु के अपमानित होती है, पूरा सुनने में ज्ञान होती है। इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहन, एक राजा थे, एक राजा थे, बहुत बड़े राजा थे। राजा साहब के दो संतान था, एक लड़का एक लड़की था। राजा साहब के दो संतान था, एक लड़का एक लड़की था। राजा साहब का राज बहुत बड़ा था। राजा साहब के राज बड़ा था, बेटा बड़ा थे, बेटी छोटी थी। राजा रानी दोनों अक्सर बीमार रहते थे, हमेशा उनका इलाज वैद्य से चलता रहता था, लेकिन फिर भी राजा रानी ठीक नहीं होते थे। राजा रानी दोनों बीमार रहते थे, लेकिन दोनों महादेव के भक्ति को नहीं छोड़े थे। महादेव को पूजा पाठ में लीन रहते थे। महादेव के पूजा किए हुए बिना भोजन नहीं करते थे। और जैसे राजा रानी करते थे, ठीक उसी तरह उनकी जो एक छोटी बच्ची थी, वो भी अपने माता पिता के किए के अनुसार वो भी करती थी। भगवान के मंदिर जाया करती थी और भगवान के पूजा पाठ करती थी। राजा साहब किसी कारण बस जो बीमार रहने के कारण दोनों पति पत्नी इस दुनिया से चल बसे, बिना अपने बच्ची के शादी किए हुए अपना पुत्र को शादी कर दिए थे। बहू घर में आ गई थी। बच्ची के पूजा पाठ से उसके माता पिता बहुत बहुत खुश रहते थे, लेकिन उसको उनको इस दुनिया से चल जाने के बाद उनकी बेटा का जो शादी हुआ तो उनकी पत्नी आई तो इसको पूजा पाठ से वो बहुत दुखी रहती थी। वो हमेशा अपने ननद को कहती थी, तू पूजा पाठ छोड़ दो और घर के काम में हाथ बटाया करो। सुबह सुबह तू पहले स्नान करती हो और उसके बाद मंदिर जाती हो, मंदिर से आती हो तो कहती हो मुझे पढ़ाई करना है, ये करना है, वो करना है, मेरा काम में हाथ नहीं बटाती हो। तू खाना बनाओ, घर का काम संभालो, पूजा पाठ छोड़ दो। भगवान क्या तुम्हें खाना दे देंगे? भगवान क्या तुम्हें कपड़ा दे देंगे? भगवान क्या दे देंगे जो भगवान का इतना भजन करती हो, जाप करती हो, पूजा करती हो। लेकिन लड़की सीधा कहती थी कि मेरे माता पिता तो चल ही गए हैं इस दुनिया से, लेकिन गुरु को अपना चरण हम नहीं छोड़ना चाहते हैं। ये मेरे गुरु हैं, मेरे भगवान हैं, मेरे माता हैं, मेरे पिता हैं, मेरे बंधु हैं, सब कुछ यही हैं। हम इन्हीं को मानकर चलते हैं और इन्हीं को सहारे मेरे माता पिता ने छोड़कर गए हैं। ऐसा सुनकर भाभी को बहुत गुस्सा आया। उसकी भाभी को बहुत गुस्सा आया। भाभी बोली अपने पति से कि आपकी बहन लायक नहीं है, नालायक है, अपना बहन को शादी कर दीजिए। उसके भाई बोले ठीक है, अच्छा है, शादी कर देंगे। अपने पति को बोली कि आप बिल्कुल गरीब घर में कर दीजिए, जिसके पास दो वक्त की रोटी ना हो उसके पास अपने बेटी बहन को शादी कर दीजिए। इसका जो भाई थे वो बोले ठीक है, जैसा कहोगी वैसा ही कर देंगे। वो भाई क्या किए कि वर ढूंढने के लिए घर से बाहर हो गए और वर ढूंढने को लिए चले गए। वर ढूंढने को लिए चले गए तो उनके पास ब्राह्मण और नाई थे, दोनों थे। तो ब्राह्मण बोले कि आप तो एक राजा का पुत्र राजकुमार हैं, कैसे घर में वर ढूंढने जाइएगा? तो वो बोले कि मेरा पत्नी का आदेश है, रानी का आदेश है कि एकदम बिल्कुल जिसके पास कुछ ना हो, बेसहारा हो, उसको से विवाह कर देना है, तो उसी का घर ढूंढने जाना है, ढूंढ कर पता लगाइए। वो ब्राह्मण जो थे वो ब्राह्मण उनकी बात मान लिए और उनके पास जो नाई थे वो भी दोनों घूमने लगे, वो भी साथ में थे। जब घूमते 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 एक गरीब व्यक्ति मिल गए जिनके रहने का सही से छत भी ना था, एक झोपड़ी था और झोपड़ी में अपना माँ बेटा गुजर करते थे। ये जाके वो जो ब्राह्मण थे और नाई उनके घर गए और बोले कि आपके पास पुत्र हैं शादी करने योग्य? वो बेचारी बूढ़ी माता थी, वो बोली हाँ मेरा पुत्र है शादी करने योग्य, क्या आप कहना चाहते हैं? बोले कि एक राजकुमार हैं राज का, वो चाहते हैं कि अपना बहन से आपके पुत्र के साथ शादी करें, क्या आप स्वीकार हैं इस चीज़ से? वो बोले कि वो तो राजा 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 हैं, किस कारण से मेरे घर अपना बहन को शादी करना चाहते हैं? वो राजकुमारी क्या मेरे घर आएगी और खाना बनाएगी, मेरे घर आएगी और मजदूरी करेगी? नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, हम उससे कैसे विवाह कर देंगे अपने बेटे को, हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। जब ये इनकार कर गई बूढ़ी माता, तो ये जो ब्राह्मण थे वो बोले कि वो जो बच्ची है वो भगवान की पूजा पाठ करती है, भगवान के भक्ति में रहती है, इसी कारण उसकी जो भाभी है वो चाहती है कि उसके गरीब घर में विवाह कर दे, क्योंकि वो कहती है कि मेरे सब कुछ हैं, माता पिता और भगवान गुरु सब कुछ यही महादेव हैं। इसीलिए वो जो बूढ़ी माँ थी वो बूढ़ी इनकार कर गई, लेकिन उसको बेटे ये बात सुनकर झट से राजी हो गया और बोला कि हाँ हम शादी करने को लिए तैयार हैं।
हम करेंगे उस राजकुमारी से शादी। जब तैयार हो गए तो बोले कि तो ठीक है। वो क्या किए कि दिन ठिकाना सब कुछ बैठा दिए और बारात को लिए बोले कि ठीक है, आप मेरे घर बारात आ जाइएगा। तो बारात में क्या जाते, ये तो बेचारा खुद की खुद ही गरीब था, इनके पास ना तो धन था, ना वैसा कोई लंबा परिवार था और ना तो इसके पास रहने का ठिकाना था। तो क्या किया, ये बेचारा एक अपने और एक, एक और कोई को साथ में ले लिया और ये विवाह करने को लिए राजमहल में चला गया। जब राजमहल में चला गया तो राजमहल में बहुत सा सजावट था, सब कुछ खाने पीने का बहुत सारा व्यवस्था था, लेकिन ये तो दो ही बाराती गया था। जब वहाँ का सारे लोग देखे तो पूरा उन पे हंसी ठिठोली करने लगे, पूरा मजाक उड़ाने लगे राजा के कि राजा जो है राजकुमार, उसके माता पिता तो मर गए लेकिन भाई तो जिंदा था, आखिर भाई किस दिन का बदला ले रहा है अपने बहन से, जो ऐसा वर ढूंढा है अपने बहन के लिए। क्या ये जताना चाहता है, क्या इसके पास कुछ भी नहीं था, जो एक लगता है कि भीख मांगे और लकड़हारे को ले आया है अपने बहन के शादी के लिए और बारात में दो ही आया है। लेकिन फिर भी अनसुना करते हुए वो राजकुमार अपने बहन को शादी कर दिए और शादी करके उसके साथ विदा कर दिए, उसके साथ विदा कर दिए और सिर्फ जो पहनी हुई थी वस्त्र, वही वस्त्र में अपने बहन को विदा कर दिए। और विदा कर दिए, ये बेचारी अपना ससुराल चली गई। अपना ससुराल चली गई तो ससुराल गई तो जैसा ही अपना झोपड़ी में पैर धरी तो झरझरा के रोने लगी। जब झरझरा के रोने लगी तो उसको महादेव आकाशवाणी किए, शिष्या तू रोवो मत, तुम्हारे लिए तुम्हारे माता और पिता और तेरा भाई और तेरा धन संपत्ति सब हम ही हैं, तू रोवो मत, अपने आंसू को पोंछ लो और खुशी खुशी अपने नए परिवार के साथ जीवन बिताओ। वो बेचारी को ऐसा अभाव हुआ, एहसास हुआ, वो बेचारी आंखों से आंखों आंखों से आंसू पोंछ ली वो राजकुमारी और झोपड़ी में रहने लगी। झोपड़ी में रहने लगी। रहते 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 वो भगवान के पूजा पाठ नहीं छोड़ी, पूजा पाठ भक्ति नहीं छोड़ी, पूजा पाठ भक्ति करते ही रह गई। करते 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 समय बीतता चला गया, समय बीतता चला गया। जब कुछ दिन समय बीतने के बाद ये बेचारी गर्भवती रह गई और गर्भवती होने के बाद एक पुत्र पैदा लिया। जब एक पुत्र पैदा लिया तो सारा लोग कहते हैं कि जब पुत्र या पुत्री किसी माँ, कोई भी माँ बनती है तो अपना मायके जाती है, कुछ दिन के बाद दिन सुदिन बनता है तो तो ये भी बोली अपने पति से, अपने सास से कि हमें यदि आप आज्ञा देते तो कुछ दिन के लिए हम मायके जाते।
तो बोले उसके जो सास थे और ससुर थे वो बोले कि ठीक है जा सकती हो, लेकिन उसके पति बोले कि तुम्हारा मायके है, तू चली जाओ, हम तुम्हारे भाई के दरवाजे पे नहीं जाएंगे क्योंकि वो तो बड़े आदमी हैं, तो हम उनके पास कैसे जा सकते हैं। बोले ठीक है। ये बेचारी बच्चे को गोद में उठाई बहन और गोद में उठाकर अपना मायके चली गई। जब मायके चली गई तो दरवाजे पे जैसा ही भाभी देखी उसको, क्या की कि झट से अपना बाहर वाली गेट लगा ली और छत पर चढ़ के कहती है, तू उल्टे पाँव ही मेरे घर से चले जाओ, क्योंकि तू तो गरीब है, मेरा दरवाज़ा लांग रही हो, ये मेरा जगह में पैर धर दी हो, हम भी गरीब हो जाएंगे। तू एक भिखारन के बहू हो और लकड़हारे की पत्नी हो, तू मेरे घर में नहीं आ सकती हो, तू चली जाओ यहाँ से। ये बेचारी रोने लगी, बैठ के जी भर के रोई, लेकिन जी भर रोने भी नहीं दिया। उसकी जो भाभी थी वो क्या की कि नौकरों चाकरों से बोली कि जा उसको जो झोला थैली लिया है वो थैली को उठा के फेंक दो और उसको हाथ में हाथ पकड़ के यहाँ से हटा दो, पता नहीं किस मुंह से यहाँ पर आई है और आकर रो रही है। आज तुम्हारे शिव गुरु नहीं थे जो तुम मेरे दरवाजे पर आई हो, जाओ रोना है तो मंदिर में जाके रोना, मेरे दरवाजे पे नहीं। ए बेचारी क्या की कि इतना बात सुनी तो इसको याद आया कि सच है, हम इसके दरवाजे पे क्यों रोने आए हैं। मुझे तो भगवान बोले थे कि तुम्हारे माता पिता और गुरु सब कुछ हम हैं, तो इसको दरवाजे पे रोना तो मुझे अच्छा नहीं है। ये क्या की कि जाके और शिव मंदिर में जाते जाते जो रास्ता में मिलते थे शिव मल, जिस मंदिर में पूजा करती थी वही मंदिर में जाके और रोने लगी। जब रोने लगी तो भगवान माँ वहाँ पर भोलेनाथ और माता पार्वती प्रकट होकर कहने लगे कि तू किस चीज़ के लिए रो रही हो, क्या तुम्हें कमी पड़ा, क्या हुआ जो तू रो रही हो। ये कहती है क्या कहूँ, मैं जब अपना मायके गए, कोई भी जाती है अपना मायके तो खुशी खुशी लौटती है, लेकिन जब हम मायके गए तो हमको भाभी तो दरवाज़ा भी नहीं लागने दी, अपने धन के घमंड में चूर थी और मुझे अंदर नहीं जाने दी, हम लौट कर आ गए, इसीलिए मंदिर में आके रो रहे हैं। किस मुंह से अपना मायके अपना ससुराल जाए, एक ही दिन में सास और पति मेरे बोलेंगे कि तुम्हारा मायके में क्या मिला, तो क्या दिखाऊंगी, क्या मुंह दिखाऊंगी और क्या बताऊंगी उनसे। माता पार्वती कहते हैं ऐसा करो, तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, तू बेल का पत्र जो भोलेनाथ के चरण में चढ़ा हुआ है, इनके शिवलिंग पे चढ़ा हुआ है, वो बेल पत्र पूरा अपना सरिया लो थैली में, झोला में सरिया के और अपना ससुराल तू लौट जाओ, और जो यहाँ फल चढ़ा हुआ है, वो फल उठा लो और यही ले जाकर अपने सास को, अपने पति को दिखा देना कि मेरा मायका में यही मिला है। वो बेचारी इतना बात सुनकर खुश हो गई और खुश होकर जितना बेल पत्ती फूल फल जो भी चढ़ा था पूरा बटोर के सहेट के और झोला में रख ली और झोला में रख के चली गई। चली गई। जब लौट गई तो उसके सास कहने लगे, अरे बहू, तू तो एक ही दिन में लौट आई, क्या बात था? तेरे भाभी क्या तुम्हें अच्छा से ख्याल नहीं रखे? तुम्हें भा तेरे भाभी रोके नहीं? ये कहती है, नहीं माँ जी, आप पे तो मुझे बहुत चिंता हो रहा था, इसी कारण रुक गए, लेकिन नहीं रुके, लौट गए। भाभी तो मुझे बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन हम नहीं रोक पाए, रुक पाए। माँ जी, मेरा भाभी ने देखिए झोला में मेरा ये सब देकर विदा किए हैं। जब उसकी सास झोला देख रही है तो देख रही कि उसमें खाली रुपया पैसा सोना चांदी पूरा भरा हुआ है। कहते हैं, अरे ये तो तुम्हारे भाई ने इतना धन देकर विदा किया, तो उस समय क्यों एक गरीब घर पहुंचा दिया था? ये कहती है, माता जी यदि देता तो आप ऐसा नहीं कहते। नहीं बेटी, तू अपना झोला को देखो, इसमें बहुत सारा धन है, इसमें तो खाली रुपया धन से भरा हुआ है। देखो, ये जब देखी तो ये खुश हो गई, खुश हो गई और कहने लगी कि माता जी ये तो धन जरूरी दिए हैं मेरे भाई और मेरे भाभी ने, लेकिन इसे पहले घर में नहीं लगाएंगे, पहले भगवान का एक मंदिर बनाएंगे। उसके सास बोली, हाँ बेटी, इसमें कोई कमी नहीं, सबसे पहले तूने भगवान का एक मंदिर बनाओ और भगवान के मंदिर बना के और वहाँ पर पूजा पाठ के लिए एक कुएं भी खुदवा दो, अच्छा रहेगा। ये बेचारी सबसे पहले भगवान के चरण में कुछ पैसे, दो चार पैसे चढ़ा दिया और चढ़ा कर बोली, हे भगवान, सबसे पहले हम इस धन से आपका मंदिर बनाएंगे। अब अपने मायके के लाज तो मुझे रखना ही है, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि मेरे सास और मेरे पति मुझे नैहर के बारे में, मायके के बारे में ठोकर दें, इसीलिए मेरा तो नैहर गरीब है, मायका गरीब है, अमीर है, हम गरीब हैं, लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि किसी कारणवश मेरे सास मुझे ठोकर दे, इसीलिए हम ये धन कभी नहीं बताएंगे कि मेरे भोलेनाथ दिए हैं, हम अपना मायके के ही नाम रखेंगे। ऐसा कह के और भगवान के चरण से गोड़ लग के और मंदिर में काम लगवा दी, मंदिर बनवाने लगी। मंदिर जब तैयार हो गया तो कुएं भी खुदवाई। उसके बाद बेचारी अपना एक सुंदर सा बहुत बड़ा घर बनाई, बहुत बड़ा घर बनाई और घर बनाकर और जब घर का पूजा था तो वो अपना मायके गई, अपना गए मायके गई, सुंदर सा एक रानी का पोशाक में पूरा सुंदर सा गहना, सुंदर सा वस्त्र पहनकर और डोली चढ़ के गई। जब डोली चढ़ के गई, डोली दरवाजे पे लगा और सुंदर सा डोली और बत्तीस कहार में वहाँ डोली रुका तो उसके भाभी झट से देखने आई कि मेरे दरवाजे पे कौन आया है इतना बड़ा डोली में और इतना सारा कहार है उसके साथ। जब भाभी आई तो ननद को देखी और पूरा वस्त्र आभूषण बढ़िया बढ़िया देखी तो ननद के कलाई धर के कहती है कि अरे तू आई हो बहुत दिनों बाद, चलो चलो अंदर चलो, चलो अंदर चलो। उसको अंदर लेकर गए और उसे बहुत अच्छे से खातिरदारी किए और बोले कि क्या बात है जो मायके आई हो, क्योंकि उसका जो मायका था बहुत धीरे धीरे गरीब हो चुका था, बहुत गरीब हो गया चुका था। ये कहती है कि भाभी आप नहीं जानते हैं, मैं मैं तो बहुत अच्छा सा एक बहुत बड़ा घर बनाए हैं, उसी घर में घर पूजा के लिए आपको हम निमंत्रण देने आए हैं, भाभी मेरे साथ चलिए। वो जो भाभी थे वो बोले कि जा हम ननद जी आप जाइए, हम आपके भैया के साथ आ जाएंगे। वो जो ननद थी वो ननद उसी समय उसी क्षण अपने भाभी से मिलकर निमंत्रण देकर लौट आई। और जब पूजा होने का समय में उसको भैया भाभी आए तो जब भैया भाभी आए और जाने लगे तो ये भैया और भाभी को बहुत सारा धन अच्छे अच्छे वस्त्र देकर विदा की विदा की और भैया और भाभी से धीरे से बता दी, भैया जब हम आपके दरवाजे पे एक फटा सा कपड़ा और एक हाथों में झोला लेकर गए थे तो भाभी ने झट से केवाड़ी लगा ली थी और केवाड़ी लगाकर और बंद करके छत पर चढ़ के बोली थी भाभी कि तू उल्टे पाँव घूर जाओ, लौट जाओ। और हम उसी समय लौट गए थे और भाभी बोली थी कि तुम्हारा ये मायका नहीं है, जाओ यहाँ क्यों रोने आई हो, मंदिर में रोवो। और भाभी ने क्या किया था कि धक्के मरवा के मुझे दरवाजे से हटा दिया था। भैया उसी क्षण हम मंदिर चले गए थे, भाभी के कहने के अनुसार ही मेरा धन हुआ है। हम मंदिर चले गए थे और भोलेनाथ के शरण में रोए। जब भोलेनाथ के शरण में रोए तो भोलेनाथ ने मुझे ये सब धन दिए और धन देकर मुझे अपना बेटी के मान के विदा किए माता गौरी खुद अपने हाथों से। जब घर गए तो मेरा सास और मेरा पति कहने लगे तुम्हारा मायका से क्या मिला। हम झोला बताए, मुझे तो पता था कि बेलपत्र और फल फूल है, लेकिन जब वहाँ गए तो वहाँ तो सोना चांदी रुपया पैसा में बदल चुका था। हम आज तक के अपने परिवार से नहीं बताए हैं कि मेरी भाभी ने मुझे देखकर किवाड़ी लगा ली थी और मुझे धक्के मरवा कर निकलवा दी थी। भैया इस बात को कभी मेरे सास को नहीं पता चलना चाहिए। भैया बड़े आदमी को सम्मान लोग देते हैं, छोटे को कोई नहीं पूछते हैं। और धन संपत्ति तो भोलेनाथ के दिया हुआ है भैया, इसीलिए हम चाहते हैं कि भाई और बहन का प्यार कभी ना टूटे। जैसे माँ थी और माँ के सामने आपसे और मेरा प्यार बंधल था, उसी तरह भैया सारा दिन निभाते रहिएगा भाई बहन का रिश्ता। भाई जो थे, भाई के आंखों में आंसू भर गया और हाथ जोड़कर बहन को कहने लगे, बहन मुझे माफ़ कर दो, हम नहीं जानते थे कि भोलेनाथ में इतना शक्ति है। बहन आज तो मेरा घर इतना गरीबी हो चुका है, इतना गरीबी हो चुका है कि रोटी पर नमक भी नहीं जुड़ता है, पहनने का वस्त्र भी नहीं मिलता है सही से। अब मैं क्या करूं, मैं तो खुद बेसहारा हो चुका हूं। और अपने पत्नी को बोली कि जैसे मेरी बहन पूजा करती थी करती है, उसी तरह तुम भी पूजा करो, तेरे पास भी धन हो जाएगा। ये इनकी पत्नी बोली, नहीं हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, भोलेनाथ में क्या रखता रखा है, वो तो पत्थर का मूर्ति है। दिन पर दिन भाई इतना गरीब हो गया, इतना गरीब हो गया कि लोग ताना मारने लगे और बहन के पास इतना धन हो गया, इतना धन हो गया कि भाई के परवरिश और पूरा खर्चा बहन को उठाना पड़ा और बहन करने लगी ऐसा। और बहन कभी नहीं ताना मारी कि भैया हम आपको दे रहे हैं, लेकिन उसकी जो भाभी थी, भाभी हमेशा कहती थी और कहते ही रह गई, लेकिन बाद में ननद से ही उसे मदद लेना पड़ा। गुरु भाई बहना, धन का अभिमान नहीं करना चाहिए। जैसे कि उस राजकुमार का घमंडी पत्नी थी और बेचारी गरीब ननद। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को दबाना ना भूलिए। घंटी को ज़रूर दबाइए सब्सक्राइब करके। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव।